Diagnostic criteria for cyclothymic disorder. So now we will see कि जो DSM-5 है वो किस तरह इसको एक्सप्लेन करता है कि कौन से फीचर्स जो हैं वो एक बच्चे के अंदर होंगे तो हम उसे कहेंगे कि आ, उसको साइक्लोथेमिक डिसऑर्डर जो है वो है। अब इसके अंदर हम सबसे पहले ये देखते हैं कि एडल्ट के अंदर टू इयर्स का क्राइटेरिया है, but for children and adolescents के अंदर अगर हम देखें तो that is at least one year है, ठीक है। अब उसके अंदर न्यूमरस पीरियड्स हैं for hypomanic symptoms and numerous period हैं डिप्रेसिव सिम्टम्स के, बट डिप्रेसिव सिम्टम्स के हैं लेकिन इसके अंदर जो चीज़ है वो ये है कि ना तो वो हाइपोमैनिक एपिसोड का क्राइटेरिया पूरा फुलफ़िल कर रहा होगा, ना ही वो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर का क्राइटेरिया फुलफ़िल कर रहा होगा, ठीक है। तो जिस वक्त ऐसा हो कि आपको लगे कि हाइपोमैनिक के फीचर हैं लेकिन ना तो ये फोर कंसेक्यूटिव डेज से आ रही हैं और ना ही इसके जो बाकी फीचर्स हैं उनमें से ये पूरे फुलफ़िल कर रहा है, यानी थ्री अगर उसका एलिवेटेड मूड है और अगर इरिटेबल है मूड है तो four from the B criteria. तो इसका मतलब ये है कि आप उसको सेकंड थॉट दे सकते हैं सीडी का, अगर उसके अंदर आपको डिप्रेशन के फीचर्स भी नज़र आ रहे हैं लेकिन आपको टू वीक्स की एक्टिव हिस्ट्री नहीं नज़र आ रही है सैडनेस की या लो मूड की एंड लॉस ऑफ प्लेजर की, और बाकी जो सिम्टम्स हैं बी क्राइटेरिया के वो भी आपको डिप्रेशन के नज़र नहीं आ रहे, वो पूरे फुलफ़िल होते हुए, तो हम ये कह सकते हैं कि साइक्लोथेमिक डिसऑर्डर उस क्लाइंट को हो सकता है। लेकिन इसके साथ साथ जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है that is the time period, कि time period at least one year का चिल्ड्रन एंड एडोलसेंस के अंदर होना चाहिए। तो that is something which you need to be consider. Then B criteria क्या है कि जो बच्चा है उसके अंदर फुल रमिशन ना आया हो। हम जब फुल रमिशन की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि एटलीस्ट टू मंथ्स में जो बच्चा है उसके सिम्टम्स जो हैं वो सिम्टम फ्री रहा हो। तो साइक्लोथेमिया में ऐसा नहीं होता, बच्चे के अंदर फुल रमिशन जो है वो नहीं आई होती, यानी एटलीस्ट टू मंथ्स के लिए वो सिम्टम फ्री नहीं रहा होता। देन हम सी क्राइटेरिया देखते हैं कि major depressive manic hypomanic episode का जो क्राइटेरिया है वो जो है वो फुलफ़िल ना हो रहा हो। क्यों? क्योंकि अगर तो मेनिया मैनिक एपिसोड पूरी उसकी कवर हो रही है तो डेफिनेटली हम बाइपोलर वन डिसऑर्डर की तरफ जाएंगे। अगर उसके अंदर मेजर डिप्रेशन आ रहा है और हाइपोमेनिया आ रहा है with the absence of manic episode तो हम बाइपोलर टू डिसऑर्डर की तरफ जाएंगे। लेकिन अगर उसके सिम्टम्स जो हैं वो फुलफ़िल नहीं हो रहे, यानी ना वो डिप्रेसिव में जा रहे हैं, ना वो मैनिक में जा रहे हैं, ना वो हाइपोमैनिक में जा रहे हैं, मगर कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो हाइपोमेनिया के या डिप्रेशन के हमें प्रिवेल नज़र आ रहे हैं उसके अंदर ओवर द वन ईयर, तो हम ये कहेंगे कि वो जो बच्चा है उसे साइक्लोथीमिया है। Then.
डी क्राइटेरिया, डी क्राइटेरिया में ये है कि जो भी उसके सिम्टम्स हैं वो शिज़ोफ्रेनिया की वजह से, शिज़ो अफेक्टिव डिसऑर्डर की वजह से, डिलूजन डिसऑर्डर की वजह से या जो अदर साइकोटिक डिसऑर्डर हैं उनके साथ वो रिलेट ना कर रहे हों। ठीक है, तो यानी हमें इस चीज़ का भी ख्याल करना है कि जो क्लाइंट है उसे शीज़ो अफेक्टिव डिसऑर्डर या शिज़ोफ्रेनिया का डिसऑर्डर तो नहीं है, तो ये भी आपने उसके अंदर फाइंड आउट करना है। देन ई हमारा क्या है कि कोई भी जो उसके सिम्टम्स हैं, जो हाइपोमेनिया के कुछ सिम्टम्स आ रही हैं या डिप्रेशन की कुछ सिम्टम्स आ रही हैं, वो किसी भी किस्म के सब्सटेंस को यूज़ करने की वजह से या किसी भी मेडिकल कंडीशन की वजह से, जिस तरह हाइपोथायरॉयडिज्म जो है उनके अंदर सर्टेन टाइम इस तरह के फीचर्स आ जाते हैं, तो आपने ये भी जो है इस चीज़ का ध्यान रखना है कि उसकी ये चीज़ें रूल आउट हुई हों और वो जो उनके अंदर सिम्टम्स आ रहे हैं हाइपोमीनिया के या डिप्रेसिव डिप्रेशन के, वो इस वजह से ना आ रहे हों। देन एफ क्राइटेरिया के जो डिस्ट्रेस है वो क्रिएट हो रहा हो और उनकी फंक्शनिंग लेवल जो है वो इफ़ेक्ट हो रहा हो, सोशल हो सकता है, एजुकेशनल हो सकता है, ऑक्यूपेशनल हो सकता है। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो साइक्लोथेमिक डिसऑर्डर है ये माइल्डर फॉर्म में भी होता है और ये सवियर फॉर्म में भी होता है, लेकिन जो इससे इम्पेयरमेंट होती है वो ज़्यादा होती है as compare to bipolar one disorder या बाइपोलर टू डिसऑर्डर का, क्योंकि इसमें मूड जो है वो परसिस्ट कर रहा है for more than one year और उसके अंदर कंटिन्यूस स्विंग्स आ रहे हैं। तो इसलिए आमतौर पे ये कहा जाता है कि जो साइक्लोथेमिक डिसऑर्डर है उससे जो मूड डिस्टर्बेंसेस हैं, उससे जो इम्पेयरमेंट इन फंक्शनैलिटी है वो ज़्यादा सवियर होती है। Thank you.